हेलो बच्चों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है डॉक्टर शरंजी गौर और आपका इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है प्लांट वर्मून्स की ही शरंपला में इसी सीरीस में हम लोग पीछे जूट गया थे हमने स्यलेसली कैसिट अबी कम्पलीट नहीं किया था स्यलेसली कैसिट के बारे में आज हम लोग पढ यह बड़ेंगे तो बच्चों सससली कैसिट क्या होता है बेंजीन कारबॉक्सिलेग एस दो नंबर पॉजेशन पर हाईडराक्सिक रूप है इसलिए हम इसे बीटा हाईडराक्सि असिड भी कहते हैं तो एक बीटा हाईडराक्सिद BENZEEN Crial Natural Compound होता है और कब बनता है यह एक Anti Inflamatory Agent का काम करता है यानि कि यानि कि इस अंदर होने वाले डामेज से बचाता है और एक यह टॉपिकल यानि उपर से अगर हम इसको स्प्रे करें तो यह एक एंटी बैक्टिरिया लेजिन का भी काम करता है क्योंकि इसकी वज़े से एक्सपोलियेशन हो जाता है यानि कि जो भी उपर की परत है वो हट ज आगे बात करते हैं कहां बनता है तो यह बनता है प्लांट के ग्रीन पार्ट में क्या बनता है जब हमारा प्लांट सिस्टेमिक एक्वाइड रजिस्टेंस गेन करता है सिस्टेमिक एक्वाइड रजिस्टेंस क्या होता है कि जब भी किसी प्लांट पर कोई भी बैक्टिरि होने वाला ASER resistance जिसकी वे से हमारा plant survive कर पाएका उसे हम systemic acquired resistance कहते हैं जैसे कि हमारी body के अंदर acquired immunity होती है ठीक उसी प्रकार से plants में systemic acquired resistance पाया चाता है ट्रांसपोर्ट की बात करें तो यह almost immobile होता है याणि जादा यह move नहीं कर सकता physiological effect क्या होते हैं अगर मैं duck weeds की बात करूँ तो उसमें ये flowering को promote करता है इसके अलावा sinnescence को रोपता है यानि कि जो petals होते है flower petals उनकी sinnescence को रोपता है उसकी aging को रोपता है कैसे क्योंकि ethylene के level को कम कर देता है तो ये बड़ा important factor आया है कि thylene के level को salicylic acid कम कर रहा है it has been identified as the signal initiating the thermogenesis in voodoo leaves voodoo lily जो होती है उन voodoo lily में thermogenesis initiate करने में यानि की temperature यानि heat का production करने के टाइम पर भी signal generate करने का काम आपका as a signal molecule salicylic acid पाया जाता है इसके अलावा abiotic stress में भी plant response दिखाता है salicylic acid और जब हम बात करते हैं viruses की तो viruses की against defense provide करने में भी salicylic acid एक बहुत important role play करता है यह होगा structure second number position पर hydroxy group है और first number position पर carboxylic acid group है यह होगा हमारा beta hydroxy benzene carboxylic acid group salicylic acid इसकी synthesis और catabolism की बात करते हैं यानि synthesis और degradation की बात करते हैं तो beta salicylic acid की synthesis दो pathway से होती है एक तो होती है transinemic acid से दूसरी होती है chorismic acid से एक में precursor है transinemic acid दूसरे में precursor होता है chorismic acid तो यह depend करता है कि nature of elicitor यानि signal का nature क्या था जो signal आएगा उसके हिसाब से transinemic acid pathway activate होगा या फिर chorismic acid pathway activate होगा अब जो pathway होता है biosynthesis का plants के अंदर वो भी species specific होता है और we can say treatment specific treatment का मतलब एक signal के बात करेंगे कि signal कौन सा मिला दूसरी बात species specific है यानि कि अलग-अलग species में अलग-अलग type से synthesis हो सकती है किसी species में इसको follow करेगा कि दूसरी species में दूसरी पात्वे को follow करेगा जैसे कि अगर हम abiotic stress की बात करते हैं तो एक important point है कि जब हम abiotic stress की बात करते हैं जिसमें कोई भी pathogen involved नहीं है जैसे drought resistance हो सकता है drought stress हो सकता है salt stress हो सकता है heat की वज़े से stress हो सकता है ऐसे stress में salicylic acid का formation कोरिज में केसिद से होता है लेकिन जब pathogen present है यानि कि जब biotic stress की हम बात करते हैं तब salicylic acid आपका transinemis acid से बनता है तो यह हमारी signal की भी बात हो गई और mechanism की भी बात हो गई अब जो biosynthesis होती है तो 1993 में salicylic acid की biosynthesis थी nicotiana tabacum की अंदर वो एक side branch भी involve करती थी यानि 1993 में इसकी synthesis को propose किया गया nicotiana tabacum में जिसमें एक side branch थी वो side branch थी phenyl propanoid pathway की phenyl propanoid pathway से होता क्या था transinemis acid को benzoic acid में convert किया जाता था फिर आपका जो benzoic acid है वो आप में two hydroxylation वहाँ पर होता था benzoic acid में benzoic acid में second number position पर hydroxylation होगा यानि beta hydroxylation होगा और वो बन जाएगा salicylic acid so बाद में जब हमने TMV यानि की tobago mosaic virus का inoculation करा जब virus का inoculation किया तो बहुत ही जादा benzoic conjugate मिले जब benzoic conjugate थे उनकी hydrolysis हुई और वहाँ से benzoic acid release हुआ उस benzoic acid से benzoic acid 2 hydroxylase enzyme activate हुआ जब benzoic acid 2 hydroxylase enzyme activate हुआ तब benzoic acid से salicylic acid बना समझ में आई बाद कि पहले एक side branch हुआ करते थी phenyl propanoid pathway phenyl propanoid pathway में transinamic acid से benzoic acid बनता था फिर जो आपका benzoic acid होता था उसके beta hydroxylation से salicylic acid बनता था ये 1993 में biosynthesis का proposed pathway था लेकिन बाद में जब हमने TMV का inoculation करके देखा तो हमको पता चला कि एक बहुत बड़ा पूल था benzoic acid के conjugates का और जब वो hydrolyze होते हैं तो बहुत जादा मात्रा में benzoic acid बन जाता था फिर benzoic acid के बनने से benzoic acid 2 hydroxy laser enzyme activate होता था जो कि benzoic acid से salicylic acid में convert कर देता था बाद में इसमें और ज़्यादा research हुई और ज़्यादा research हुई तो ये पता चला कि कौन सी वाली हमारी rate limiting step है rate limiting step वो step होती है जिसको हम कहते हैं सबसे slow step so slowest step कौन सी थी signaling में या synthesis में salicylic acid की biosynthesis में limiting step जिसके अंदर beta oxidation pathway भी हो रहा है उसके बाद in which transinemoyal coenzyme A is first of the four intermediate total चार intermediate होते हैं transinemik acid वाले pathway में चार intermediate में से transinemoyal coenzyme A पहला intermediate होता है beta oxidation pathway के process में इसे का indirect evidence आया जिसमें क्या आता है जो transinemik acid है it is acting as the key intermediate in the salicylic acid biosynthesis pathway कैसे पता चला जब हमने TMV का inoculation किया leaves में zenthi NC plant में तो zenthi NC plant के अंदर जब TMV का inoculation कराया गया यानि TMV को transinemik plant के अंदर insert कराया गया inoculate कराया वाइरस को inoculate कराना is not a detail I will show you कि कैसे होता है जिसमें क्या होता है phenylalanine ammonia liase enzyme के activity suppressed हो गई phenylalanine ammonia liase activity suppressed हो गई जिसकी वज़े से क्या हुआ which exhibit a fourfold lower increase in the salicylic acid than the inoculated leaves of the wild type plant wild type plant में जितना आपका leaves बढ़ना चाहिए जितना आपका salicylic acid pathway का increment होता है आपके इस transgenic plant में जिसमें आपका transgenic acid के लिए ये एक transgenic था वहां पर आपका one by fourth increase हुआ इससे हमें ये भी पता चलता है कि यहां पर आपका it is produced as a biosynthetic precursor of siderophore siderophore क्या होते हैं जो कि iron chelating compounds होते हैं तो कुछ ऐसे bacteria होते हैं जिसमें siderophore की synthesis होती है जो कि iron को chelate कर सकते हैं और salicylic acid chorizmic acid से बनता है तो ये अलग बात हो गए हमारी जहां chorizmic acid से बनेगा वहां पर आपका siderophore आ रहा है तो bacteria में chorizmic acid सबसे पहले isocorizmic acid में convert होता है isocorizmic synthase enzyme से ICSA इसके बाद जब isocorizmic acid बन जाता है बाद में इसको salicylic acid में convert करते हैं और pyrovic acid बनाते हैं by isocorizmic pyruvate liase enzyme यानि कि IPLC इस evidence से आपको क्या पता चला कि जो हमारा salicylic acid था arabidopsis के अंदर उसकी synthesis isocorizmic acid से होती है जैसे bacteria में इसी के साथ ये भी पता चला कि जो arabidopsis plant है इस plant के अंदर भी isocorizmic acid से ही synthesis होती है जैसे bacteria में होती है तो इसमें भी आपका ICS-1 यानि कि isocorizmic synthase 1 enzyme या sidero4-2 SID-2 mutant defective ICS enzyme जिसमें ICS enzyme नहीं है अगर हम इसको use करते हैं तो आपको पता चलता है कि केवल 5 से लेके 10% salicylic acid जो है wild type का मतलब wild type के मुकाबले केवल 5 से 10% salicylic acid बना after pathogen infection So are you getting these points? So far कोई भी IPL activity report नहीं की गई ये condition हमें समझ में आई है कि IPL का जो use है ये bacteria में तो है bacteria में salicylic acid के formation में आपका IPL का use होता है लेकिन plant में IPL का use नहीं होता उसमें ICS का use होता है जब आपको discovery हो गई आइसो कोरिजमिक एसेड पाथवे की Arabid opsis के अंदर तो उसमें बहुत सारे questions आए यानि कि इसमें benzoic acid का और आइसो कोरिजमिक एसड डिपेंडेंट पाथवे का क्या contribution है क्लिएर अलग अलग अदो species में जैसे मैंने आपको अबी बताया था अलग contribution है हमने तबेको में पढ़ा था उसमें बेंजोईक एसिड का में रोल पढ़ रहे थे उसमें में इसी पाथवे से सलेसले केसिड का फॉर्मिशन देखा था और आइसो कुरिजमिक डिपेंडेंडेंट पाथवे जो था वह आपका अराइबिडॉपसस में पाया गया पूरा बाथवे और बीटा ऑक्सिडेशन पाथवे एक कोईंजाई में इंडिपेंडेंट रूट होती है फॉर्द कन्वर्जन ओफ ट्रांस इनमिक एसिड टू बेंजोईक एसिड एंडेट में अलसो एक्जिस्ट देखिए यह हमारा कोरिजमिक एसिड है ठीक है यह कोरिजमिक केसिड से आपका किसीड से ऑपका ऑइसिस to एंजाईं जो आसो कोरिजमेट सिंथेजिय न्ड़ यह फाइंडल की इस फाइनले आई इसो कोरिजissement केसिड बनाता है तो उस पर आईसो कोरिजमिक एसिड लाइज बैक्टीरिया के अंदर क्या करता है यह सेल इसलेस्वी फिनाइल एलनीन की सिंथेसिस होती है, उसके बाद फिनाइल एलनीन अमोनियम अमोनिया लाइयेज एंजाइम जो P-A-L enzyme है। इसकी वज़े से directly transcinemic acid बन जाता है transcinemic acid से finally आपको पता है benzoic acid बनता है benzoic acid से finally आपको क्या मिलता है इसके beta hydroxylation की वे से salicylic acid बन जाता है when benzoic acid two hydroxylase enzyme काम करता है एक आपने side part पे भी रेखा था जो transcinemic acid था इससे transcinemyl coenzyme A मिलता है इसकी बात हम कह रहें एक तो है transcinemyl coenzyme A independent root और एक है इस पर dependent root so Arabidopsis के अंदर जो mutant होते हैं जो कि आईसो कोरिजमेट सिंथेस के नहीं है मतलब ये mutant की बात करिये है यहाँ पे mutant है उस case में हमें देखा कि इसमें जातर आईसो कोरिजमेक acid से बनता है Arabidopsis में हमने इसके study से देखा कि जो main pathway है वो यह वाला pathway Arabidopsis में Arabidopsis में इसके अलावा दो enzyme होते हैं UDP glucose dependent glucose cell transferase enzyme UDP glucose dependent UDP glucose dependent glucose cell transferase enzyme So UTP, UGT, 74F1 You do not have to remember this name बस you just have to focus कि UDP dependent UDP glucose dependent glucose transferase enzyme होता है जो क्या करता है Salicylic acid को beta-glucosal ester में convert कर देता है जिसे हम SGE कहते हैं यह हमारा salicylic acid beta-glucosal ester में convert कर दिया या आपका beta-2O-beta-glucosal side में convert कर देता है याने कि SAG में convert कर देता है तो यह जो enzyme है यह क्या कर रहे हैं इसके salicylic acid के conjugate बना देते हैं समझ में आया आपको synthesis synthesis के mainly दो pathway हैं एक pathway में आपका iso-corrhizmic acid के through बन रहा है दूसरे pathway में हमारा benzoic acid के through बन रहा है salicylic acid now दो pathway एक था आपका iso-corrhizmic acid से pathway जो हो रहा है और दूसरा है आपका PAL यह वाला PAL था हमारा phenyl-alinin-ammonium-lyase एक था iso-corrhizmic synthase यह हो गया हमारा ICS pathway iso-corrhizmic synthase की वज़े से क्या होगा? chorizmic acid से iso-corrhizmic synthase enzyme काम करेगा iso-corrhizmic acid बनाएगा फिर IPL है IPL कहां काम कर रहा है? bacteria में plant में क्या होगा? plant में इसी का कोई homolock होगा but not IPL iso-corrhizmic iso-corrhizmic synthase liase enzyme इसके बाद आपका क्या होता है? salicylic acid finally बन जाता है लेकिन जब हम PAL-PATFAY की बात करते है PAL-PATFAY यानि कि phenylalanine amino liase enzyme इस कंडिशन में oscorrhizmic acid से आपका pre-phenic acid बनता है फिर L phenylalanine बनता है इस phenylalanine पे PAL काम करता है यानि कि phenylalanine amino liase amino transference liase enzyme काम करता है जो कि इस amino group को remove कर देता है समझ पारे? ये एक बार ammonia group यहां से release हो गया ammonia के form में तो transinemic acid मिल गया transinemic acid के दो pathway side pathway दो pathway एक से आपका ortho-cumetric acid बन सकता है दूसरा आपका benzaldehyde बन सकता है benzaldehyde पर आपका oxidase enzyme काम करके इसको benzoic acid में convert कर देता है और benzoic acid पे दूसरा ortho-cumetric acid था ortho-cumetric acid में आपका बाकी सारा pathway था इसके अंदर बीच में से आपका ये group minus हो जाएगा तो दो step में ये group हट जाता है finally आपको salicylic acid मिल जाता है दोनों pathway होगे अब ये जो दोनों pathway हैं दे में operate under different conditions कौन से पात्वे कब होगा it depends condition क्या है so it is not likely to be case in the Arabidopsis as ICS-1 and CID-2 mutant fails to accumulate SA यानि salicylic acid in response to various salicylic acid inducing environmental cues so दो pathway हैं वो अलग-अलग conditions में काम कर सकते हैं लेकिन Arabidopsis के case में ये देखा गया कि जब हमने ICS-1 या CID-2 mutant use किया है तब उसमें salicylic acid का accumulation नहीं हुआ है यानि कि यहाँ पर यही main pathway है so बाकी जगाओं पर जो दोनों pathway होते हैं वो different species में अलग-अलग हो सकते हैं जैसे कि salicylic acid की synthesis ozone से होती है यानि ozone की exposure की वज़े से nicotiana टबेकम में radio-labeled benzoic acid का incorporation देखा गया salicylic acid में and ICS gene जो था वो express नहीं हुआ यानि कि जब हमने ozone का exposure दिया है nicotiana टबेकम को तब हमने देखा कि जो radio-labeled benzoic acid थी वो आपकी salicylic acid में तो मिली मगर ICS gene का isochorismate synthese gene का कोई भी expression नहीं हुआ यानि कि यहाँ पर benzoic acid dependent pathway activate हुआ लेकिन जब हमने arabidopsis में same treatment देखा तो उससे ICS 1 gene का induction हुआ तो समझ पारे हैं आप लोग कि अलग-अलग plant species में अलग-अलग treatment से दोनों में से कौन सा pathway activate होगा यह एक्दम अलग process है clear होगे आपको by synthesis now coming to the catabolism यानि कि degradation जब एक बार synthesis हो जाती है तो जो salicylic acid है उसमें बहुत सारे biologically relevant chemical modifications होते हैं जिसे glucosylation glucosylation मेंने अभी आपको बताए जिसमें SAG था और SGA था दोनों में ही glucosylation हुआ था methylation हो सकता है MESA बन सकता है methyl salicylic acid या फिर amino acid का conjugation भी हो सकता है ज्यादा तर जो modifications होते हैं उसमें salicylic acid inactive हो जाता है while at the same time they allow fine tuning of its accumulation function and or mobility fine tuning का मतलब यह है कि हमारा जो salicylic acid है वो एक जरूरत के time पर ही काम करना चाहिए तो बहुत कम मात्रा में होता है अगर माल लीजिए बहुत जादा हो जाए तो उसको थोड़ा कम करना है हमको कम करना है तो कहीं न कहीं उसको accumulation, function, mobility इसको थोड़ा समभालना बढ़ेगा समभालने के लिए हमको क्या करना पड़ता है उसको modify करना पड़ता है modify करते है तो जितना भी salicylic acid बहाँ पर present है cell के अंदर गुन में से कुछ बार inactive हो जाता है जैसे glucose isolation से inactivation होता है यानि salicylic acid inactive हो जाएगा जिसके बाद vacuol में जाके store हो जाएगा और जब ज्यादा मात्रा में salicylic acid present होगा तो उसकी जो toxicity होनी चाहिए थी salicylic acid की वज़े से वो कम हो जाएगी समझके glucose isolation ने क्या किया salicylic acid की access ज्यादा मात्रा को की वज़े से होने वाली toxicity को रोख दिया उसको vacuol में store कर लिया methylation की वज़े से भी inactivation होता है while increasing its membrane permeability methyl salicylic acid जो होता है methyl salicylate उसकी वज़े से भी membrane की permeability तो increase हो जाती है और इसकी volatility भी increase हो जाती है लेकिन इसकी activity कम हो जाती है या वो नहीं होती यानि कि अगर मुझे salicylic acid को long distance transport में पहुँचाना है leaf में synthesize करके root तक पहुचाना है different signal के form में तो मुझे उसे methyl salicylate में convert करना पड़ेगा तीसरा वाला था amino acid conjugation amino acid conjugation बहुत ज़्यादा characterize नहीं है वो भी salicylic acid के ketabolism में ही involved होते होंगे ऐसा माना जाता है अब देखिए methyl salicylic acid का क्या scene है यह methyl salicylic methyl salicylic acid से methyl salicylate esterase enzyme से आपका यहाँ पर group transfer हुआ methyl group यहाँ पर आ गया methyl group जब आया इसके बाद यहाँ glucose solution हो सकता है यह आपका क्या है UDP glucose dependent glucose transferase enzyme अभी हमने इसके बारे में discussion किया था UGT तो यह same enzyme है that same enzyme will be making it a glucose conjugate also so systemic tissues जो होते हैं systemic tissue का मतलब damage किसी और site पे हुआ था response कहीं और मिल रहा है दूसरी किसी site पे एक local response और एक systemic response होता है local tissue का मतलब हुआ जहाँ पर damage हुआ था जैसे यह damage है यह abiotic, abiotic कुछ भी हो सकता है for example यहाँ पर pseudomonas syringi का primary infection यहाँ पर हुआ था pseudomonas ने इस वाली leaf पर attack किया था और उपर वाली leaf में synthesis हो रही है तो यह systemic tissue हो गया clear primary leaf में क्या हो रहा है यहाँ पर भी आपका methyl salicylic acid है इस पर भी आपका एक दूसरा enzyme काम करेगा same यही वाला enzyme sorry काम करेगा और यह भी इसका glucosylation कर देगा क्योंकि जो भी pathogen है उस pathogen की वज़े से salicylic acid बहुत जादा बढ़ गया है जब वो बहुत जादा बढ़ गया है यहाँ पर methyl salicylic acid जाके दूसरी जगा पहुँच रहा है अगर इधर भी हमारा pseudomonas syringi आया इधर से होता हुआ आया सो secondary infection है तो यहाँ पर भी salicylic acid बनेगा जब यहाँ भी salicylic acid बनेगा तो उसका भी methyl salicylic acid होगा methyl salicylic acid बनने के बाद उसका भी glucosylation होगा जब glucosylation हो जाता है तो यह हो जाता है inactive clear ketabolism भी समझ में आया कितने तरीके के conjugate हो सकते हैं बच्चों salicylic acid के methyl salicylic acid acetyl salicylic acid जिसे हम aspirin के नाम से जानते हैं जोकि एक दवाई भी होती है आपको पता होगा 5 amino salicylic acid amino group का attachment हुआ है यहां पर फिर आया salicyloyal aspartate aspartic acid अगर attach हो गया तो salicyloyal aspartate हो गया salicylic acid 2 oxo beta d glucose है अगर यहां glucose group जुड़ा हुआ है तो 2 oxo beta d glucose आगे आते हैं salicylin salicylin भी यहां पर group हो सकते हैं clear होगी आपको signaling की बात करते हैं last हमारा इसका topic है signaling कैसे करता है आपका salicylic acid salicylic acid का जो possible role है salicylic acid का systemic acquired resistance में होता है तो सबसे पहले कोई भी pathogen है जब वो किसी plant वो infect करता है यानि primary infection होता है उसकी वज़े से localized hyper sensitivity reaction हो जाती है जिसे हम कहते हैं HR HR का मतलब वो hyper sensitive reaction और इस hyper sensitive reaction की वज़े से बन जाती है salicylic acid जब salicylic acid बनता है तो यह phloem के थू बाकी के reason में पहुंचता है plant के सारे पार्ट में पहुंचता है जब सारे पार्ट में पहले से salicylic होगा तो कोई भी secondary pathogen वहाँ पर interact कर नहीं कर पाएगा इसे हमने का कि इसने systemic acquired resistance जेनरेर किया alternatively जो salicylic acid है वो methyl salicylic acid में convert होता है methyl salicylic acid जो की moderately volatile है वो एक air bond signal का काम करता है तो salicylic acid flowing के थू जा रहा है और methyl salicylic acid आपका volatile compound है तो यहां से move करके air के थू दूसरी जगा कोहँच सकता है यह क्या करता है hypersensitive response जब generate हुआ तब उसकी वज़े से hypersensitivity के बाद systemic acquired resistance आता है जो की broad immunity प्रोवाइड करता है जादातर जो research papers है वो क्या बताते हैं कि salicylic acid है या इसका volatile form है वो आपके systemic acquired resistance के लिए signal का काम करते है जो आपके systemic acquired resistance है it is mainly characterized by the increase in salicylic acid levels तो the activation of defense related genes इसके बाद क्या होगा defense related genes activate हो जाते है और pathogen related proteins activate हो जाते है तो यह एक signal का काम करते है signal की वज़े से response generate होगा response क्या होगा कि बहुत सारे genes active होते है कौन से वो genes होते है pathogenesis related protein होती है ठीके जी अब isokorismic acid का जब synthesis होई थी तो isokorismic acid korismic acid से salicylic acid बनाता है Arabidopsis mutant से हमने देखा था कि अगर हमारा इसके mutant हम यूज़ करते हैं कौन से वाले ICS-1 या फिर CID-2 mutant अगर हम यह mutant यूज़ कर रहे हैं तो इससे हमें पता चला उसमें SAR का induction नहीं हुआ था systemic resistance जो होता है infected plant का अगर हम isokorismate synthase gene insert करते हैं अगर उस gene में उस plant के अंदर isokorismate synthase gene होता है तब उसके gene का alteration क्या है दीरे दीरे कम हो जाता है and salicylic acid का accumulation केवल 5-10% होता है so systemic resistance of infected plants जिसमें isokorismate synthase gene के alterations पाया जाते है यानि कि इसकी altered form यानि mutant form पाया जाती है उन वाले plants में salicylic acid का बहुत ही कम accumulation देखा गया है सबसे important जो regulatory protein होती है वो होती है NPR 1 NPR का मतलब है non expression of pathogenesis related genes 1 pathogenesis related genes 1 non expression ये इक बहुत important role play करती है salicylic acid के biochemistry में so NPR 1 क्या है NPR एक weekly expressed gene होता है कब gene होता है पूरी plant में बहुत ही कम express हो रहा होता है लेकिन जैसे ही salicylic acid आता है या कोई भी pathogen का infection होता है तब इसका messenger RNA, mRNA का level अचानक से 2-3 गुना बढ़ जाता है इसके अलावा जो आपका NPR gene है उसके alternation जब देखे गए यानि इसके mutant देखे गए Arabidopsis में तो उसमें देखा गया कि उन्होंने salicylic acid के लिए कुछ भी response generate नहीं किया तो हमने Arabidopsis में दो तरीके के mutant देखे एक से तो salicylic acid की synthesis नहीं हो पा रही थी और दूसरा था आपका NPR1 के mutant NPR1 के mutant में हमने देखा कि जो salicylic acid था इसके presence में भी उसमें कोई भी activity नहीं हो रही थी So salicylic acid के लिए NPR1 gene बहुत important है Salicylic acid is necessary for the interaction between the NPR1 protein and the TGA family of transcription factor TGA family और NPR1 protein के interaction के लिए salicylic acid बहुत important है TGA family के है TGA transcription factor होता है B zip family का जो zip family B zip basic zip family होती है जो कि बहुत जादा conserved है in plants, animals and microorganism transcription factor की family होती है TGA transcription factor होते है उनका NPR1 के साथ interaction कराने में salicylic acid बहुत important role play करता है कैसे? देखिए, शिक्मी केसिट पात्वे आपने सुना होगा तो शिक्मी केसिट से chorismic acid बनता है फिर chorismic acid से isochorismate synthase enzyme isochorismate बनता है isochorismate से आपका PAL, जो IPL है वो आपका salicylic acid बना देता है and इस isochorismic acid से phenylalanine भी बनता था जिस पे PAL काम करके transinamic acid and then benzoic acid बनाता था जिस पे benzoic acid 2 hydroxy lase enzyme salicylic acid बना देता था ये तो रही synthesis की बात अब बात करते हैं signaling की तो जब हमारे पास salicylic acid बहुत ही कम मात्रा में है तो NPR है वो cytosol के अंदर present है cytosol में present है क्योंकि salicylic acid कम है कम है तो यहाँ NPR जब nucleus के अंदर जाता है तो इस पे NPR 3 और 4 जुड़ जाते है NPR 3 और 4 क्या है बच्चो? ये आपके negative regulator होते है यानि कि ये क्या करते है NPR 1 को TGA के साथ जुड़ने से रोक देते है जब NPR 1 TGA से जुड़ता नहीं है तो आपका pathogen related जो genes है वो बनते नहीं है तो सीदी सी बात है हमारा आगी का काम नहीं होगा लेकिन जब बहुत जादा मात्रा में salicylic acid present होता है तो salicylic acid जाके NPR 1 से जुड़ जाता है उस condition में NPR 1, NPR 3 और 4 के साथ जुड़ा रहता है और कुछ NPR free हो जाता है वो NPR जो free हुआ जिसमे salicylic acid था उसने NPR 3,4 से जुड़ लिया एड हो गया जो NPR यहाँ पर था present वो जाके TGA जोकी transcription factor है इस से जुड़ा जब यह transcription factor से चुड़ा तो आपके genes activate हुए और pathogen related genes activate हो पहे सही है अब of particular interest is the recent discovery that changes the redox status of the cell play an important role in the NPR 1 and TGA interaction यह बड़ा important आया कि अब एक recent discovery में यह पता चला कि हमारी जो cells होती है उनका redox यानि कि reduction and oxidation status जो होता है cells का वो change हो जाता है जब NPR 1 और TGA का interaction होता है यानि कि cell का जो redox potential है वो change हो गया क्यों? क्योंकि एक initial burst हुआ reactive oxygen species का to the more reducing environment क्योंकि cell के अंदर ज्यादा reduction reducing environment है तो उससे reactive oxygen species बने इस reactive oxygen species की वेशे salicylic acid बने and salicylic acid की वज़े से PR genes बने PR gene कब बने? जब NPR 1 जो लो cytosol में था वो nucleus में करा गया और वहां से उसने TGA transcription factor के साथ interact किया So basically redox potential ने बड़ी important role play गया. कैसे? Redox potential कब increase हुआ था? जब reactive oxygen species बने थे. Reactive oxygen species आपके abiotic stress से भी बन सकते हैं और abiotic stress से भी बन सकते हैं बनने के बाद salicylic acid बना इन सारी process हुई. समझ में आया आपको? I hope कि आपको समझ में आ गया होगा पूरा process in case you have any doubt, any problem You are most welcome to comment in the comment section. Thank you so very much and please like and subscribe to my YouTube channel. Bell icon को प्रेस करना मत पूलियेगा. Thank you